दोस्तों नमस्कार। 14 मार्च सन 2023। दोस्तों पिछले सप्ताह कपास के भावों में ज़बरदस्त गिरावट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखी गई थी, जिसका पूर्वानुमान हमने आपको पहले भी दिया था। जानिए आप पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 14 मार्च सन 2023। दोस्तों Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल जो 42 कमोडिटीज़ पर लगातार अपडेट, विश्लेषण और खबरें से आपको रूबरू कराता है। दोस्तों हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। खबर निकल के आ रही है कि डॉलर के फिसलने से कपास में 3% की बढ़त दर्ज हुई है। पिछले सत्र में यानी पिछले सप्ताह भारी गिरावट के बाद कमजोर अमेरिकी डॉलर के कारण अन्य मुद्रा धारकों के लिए प्राकृतिक फाइबर और आर्थिक आकर्षण बनाने के लिए आईसीई कपास वायदा सोमवार को 3% तक उछल गया था और कारोबार की सीमा भी बढ़ गई थी। गौरतलब है कि जैसे ही बैंकों के अंदर परेशानियां आती हैं तो इससे सोना चांदी जैसे मेटल तेज हो जाते हैं, क्योंकि वो एक सुरक्षित निवेश के रूप में निवेशकों के लिए एक अवसर होता है। शुक्रवार की हम बात करें तो ट्रेडिंग लिमिट करीब 4 महीने के निचले स्तर पर आ जाने के बाद 30 नवंबर के बाद सबसे अच्छा दिन के लिए सोमवार को देखा गया। क्वींसलैंड में वार्नर ब्रोकरेज के अध्यक्ष रोजर्स वार्नर ने कहा, जब ब्याज दरें कम हो जाती हैं तो डॉलर नीचे चला जाता है और लोग कच्चे और कीमती धातु और यहाँ तक कि कपास जैसी वस्तुओं को खरीदना चाहते हैं। वार्नर ने यह भी कहा है कि कीमतों में नाटकीय मोड़ आया है और बाजार लगभग 5 सप्ताह नीचे चला गया था, इसलिए इसलिए मुझे आगे मौसमी बसंत उच्च के लिए बेहतर कीमतें दिखाई दे रही है, क्योंकि उसके पीछे एक प्रमुख कारण ये भी माना जाता है कि कपास की कीमतें एक कमास कपास एक एसेंशियल कमोडिटीज़ के अंदर आती है, क्योंकि खाद्य खाद्य वस्तुओं के साथ साथ यानी रोटी, कपड़ा और मकान, ये एक ऐसी महत्वपूर्ण वस्तुएं हैं या, या कमोडिटीज़ हैं जिसके अंदर हर व्यक्ति को निवेश करना ही आवश्यक होता है, क्योंकि ये निवेश नहीं, ये आवश्यकता की वस्तु मानी जाती है। अमेरिका अमेरिकन अधिकारियों द्वारा सिलिकॉन वैली बैंक यानी एसवीबी के अचानक पतन के से घबराहट को सीमित करने के लिए डॉलर इंडेक्स लगभग एक महीने के निचले स्तर पर गिर गया। साथ साथ अब एक और बैंक, अमेरिकन बैंक के गिरने से बाज़ारों में घबराहट पैदा हो चुकी है, क्योंकि फेडरल रिजर्व अपनी ब्याज दरों को रोक देगा या कम कर देगा, ऐसी कुछ अलग अलग बात बाज़ारों में देखने को मिल रही है। सोने चांदी की कीमतों में बेतहाशा वृद्धि हो गई और क्योंकि एसबीबी के पतन से निवेशकों को उनकी सुरक्षित निवेश अब सोना चांदी में नज़र आने लगा है। दोस्तों, महत्वपूर्ण ये रहता है कि हर वक्त परिस्थितियाँ बदलती हैं। एक एक सकारात्मक न्यूज़ बाज़ारों को तेज कर देती है और एक नकारात्मक न्यूज़ बाज़ारों को धराशायी कर देती है। यानी हर रात के बाद सवेरा है और हर सवेरे के बाद रात है। लेकिन निवेशक और ट्रेडर्स इसमें बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि उन्हें सिलेक्शन करना होता है कि कहाँ से उनको निवेश करना है और कहाँ से उनको मुनाफा वसूल करके निकल जाना है और कौन सा निवेश उनके लिए सुरक्षित या असुरक्षित हो जाता है। दोस्तों, Ajayastromoneyguru आपको हमेशा से ही कॉटन के ऊपर अग्रिम विश्लेषण देता आ रहा है। गौरतलब है कि आज 14 मार्च सन 2023 है। आने वाला लगभग एक महीना कपास के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। गौरतलब है कि हमने आपको लगातार अपडेट भी दिए थे और किसानों ने और ट्रेड एसोसिएशन और इंडस्ट्री एसोसिएशन ने कपास के वायदे को दोबारा शुरू करने के लिए पुरजोर वकालत की थी और उसको ये महसूस किया जा रहा था कि कपास का वायदा यदि एमसीएक्स पे दोबारा शुरू होगा तो कपास के भावों में शानदार बढ़त हो सकेगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। वायदे की शुरुआत होने के बाद कपास के भाव बाजार की तरह लगातार गिरते चले गए। दोस्तों, महत्वपूर्ण ये होगा कि वायदा हो या स्पॉट, इसके अंदर महत्वपूर्ण ये रहता है कि आपको एंट्री कब करनी है और एग्जिट कब करना है। कपास के अंदर याद कीजिए साल 2022 का हमारा अग्रिम अनुमान, साल 2022 की की शुरुआत से पहले दो साल साल 2022 में कपास के बारे में हमने जो अनुमान दिया था अक्षर सत्य साबित हुआ। मार्च महीने साल 2022 के अंदर कपास में हमने अप्रैल महीने की जो अद्भुत तेज़ी की बात कही थी वो भी अक्षर सत्य साबित हुई। क्या इस साल साल 2023 में भी अप्रैल महीना कपास के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है? विशेष जानकारी के लिए, विशेष रिपोर्ट के लिए मिलर्स, जिनर्स, वीवर्स और टेक्सटाइल मिल ऑनर्स या बड़े स्टॉकिस्ट हमसे संपर्क कर सकते हैं। उनके लिए रिसर्च रिपोर्ट बिल्कुल हमारे पास हमने अपने सभी क्लाइंट को जारी कर दी है। दोस्तों, याद रखिएगा, तेज़ी आने के बाद तेज़ी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कोई फ़ायदा नहीं है। मंदी के 50 कारण और तेज़ी के 50 कारण आपको कमेंट्री है, लेकिन याद रखिएगा जो अग्रिम विश्लेषण देता है, अग्रिम अनुमान देता है अग्र और वो सच साबित होता है तो ही आप उसमें पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, अन्यथा नहीं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। All the very best, good luck, happy.